ये जो आप पर्स देख रहे हैं, इसे हम कस्टमाइज़ करके नई लुक देंगे। अभिनंदन है जी सभी का KRISHAV ART चैनल पर। आज हम आपको पर्स painting करना बताएँगे कि कैसे हम एक सिंपल पर्स को painting करके अपने सूट के अकॉर्डिंग या साड़ी के अकॉर्डिंग उसे, उसमें डिज़ाइन डाल सकते हैं जो हमारे सूट में या साड़ी में डला हुआ हो, उसी तरह से हम इसे भी करेंगे। और इसमें हम जो फूलों का, छोटे फूलों का गुच्छा होता है वैसे हम बनाएँगे। और हमने इसमें पर्पल, ब्लू और वाइट कलर लिया है और उन्हीं तीनों कलरों से हमने ये जो गुच्छा है फूलों का, छोटे फूलों का, वो बना देना है। जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं, इसी तरह से आपने छोटे फूलों का गुच्छा बनाना है। और इसके बीच में फूलों के आप अगर वाइट बूर भरना चाहें तो वाइट, नहीं तो आप ब्लैक या फिर येलो बूर भी भर सकते हैं। और इस तरह से ये जो गुच्छा है फूलों का हमारा, वो रेडी हो गया है। और इसके बाद आपको हम पत्तियों और दूसरे फूलों का डिज़ाइन भी बनाना बताएँगे। और इसमें हमने बूर भर दिया है वाइट कलर से ही। और इस तरह से हमारा जो ये डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो गया है। और अब हम आपको पत्तियाँ बनाना बताएँगे। ब्रश के दोनों साइडों पर, जैसे आप ब्रश को वीडियो में देख रहे हैं, एक साइड हमने वाइट कलर लिया है और दूसरी साइड ग्रीन कलर लिया है और उसे थोड़ा जैसे पत्ती की नोक होती है उस, उसी तरह से थोड़ी थोड़ी नोक निकालते हुए हमने पत्तियाँ बनानी है और इसी तरह से सारी पत्तियाँ कंप्लीट कर लेनी है। ये जो पत्तियाँ हैं ये हमने वाइट कलर बाहर की तरफ रख के बनाई हैं और छोटे फूल बना देंगे हम जो कि वाइट कलर से बनाए हैं हमने। इसमें भी आप कोई भी कलर का बूर भी भर सकते हैं, अगर आप बूर ना भरना चाहें तो इसमें सितारा या स्टोन भी लगा सकते हैं। और इसी तरह से हम बड़े फूल बनाएँगे जो वाइट और पिंक कलर से बनाए हैं हमने। और उसी तरह से इसकी सारी पत्तियाँ बनाते हुए हमने फूल कंप्लीट कर लेना है। और इसी तरह से हमने दूसरे फूल भी इसी तरह से कंप्लीट करने हैं। वो आप चाहे किसी और कलर के भी बना सकते हैं, अगर चाहें तो आप इसी कलर से भी बना सकते हैं। और इसी तरह से हमने सारी पत्तियाँ बनाते हुए फूल को कंप्लीट कर लेना है। और बीच में हमने थोड़ा डार्क कलर रखते हुए इसमें जो अंदर वाले पार्ट हैं वो बनाने हैं। और इस बात का आपने ख्याल रखना है कि जो ये कलर हैं उनमें हमने पानी बिल्कुल नहीं डालना। अगर हम इसमें पानी डालेंगे तो ये जो लेदर होती है पर्स की उस पर अच्छी तरह से फिनिशिंग से नहीं होंगे कलर। और नीचे से जो लेदर है वो भी दिखाई देगी। इसे हमने डायरेक्ट कलर ऐसे ही लगाने हैं जैसे बाज़ार से हम लाते हैं, उसी तरह से हमने लगा देने हैं। कोई मीडियम या फिर कोई भी पानी वगैरह नहीं डालना है। और इसी तरह से सारी पत्तियों और फूलों का डिज़ाइन जो है हमारा इसी तरह से बनाना है हमने। और जो छोटी पत्तियाँ हैं वो भी हम बड़ी पत्तियों की जैसे ही बना देंगे, थोड़ी नोकीली। और इस तरह से हमारा जो फूल का डिज़ाइन है या पत्तियों का है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। और दूसरे फूल जो है वो भी हम इसी तरह से बना देंगे। और इसके ऊपर हमें किसी भी पॉलिश की या किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं पॉलिश, पर हमने ये बिना पॉलिश के ही आपको करके दिखाया है कि हम painting के ऊपर से पॉलिश नहीं करेंगे, क्योंकि ये लेदर का है। वैसे भी हम कम ही इस्तेमाल करते हैं पर्स का कहीं जाने पर या बाहर शादी ब्याह में। और इस तरह से आपने दूसरा जो फूल है वो भी इसी तरह से कंप्लीट कर लेना है। बाहर की तरफ हमने लाइट येलो कलर लगाया है। ये जो कलर हम आपको लगाकर दिखा रहे हैं ये लाइट कलर है जो कि येलो है। वो हमने वाइट और येलो गोल्डन येलो कलर से हल्का सा गोल्डन येलो कलर वाइट में डालकर वो हमने बनाया है। और इसी तरह से इसके भी पार्ट सारे आपने कंप्लीट कर लेने हैं और बीच में जो है वो पीच कलर भर देना है इसके जो पत्तियों का बीच वाला पार्ट है। और इसी तरह से सारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा हमारा जो है। और ये देखिए जैसे बीच में हम पीच कलर आपको दिखाई दे रहा है कि हमने पीच कलर लगाया है और बाहर की तरफ हमने लाइट येलो कलर लगाया है। इसी तरह से हमने जो इसकी फूल की पत्तियाँ हैं वो भी हमने लगाई हैं। और अगर आप इसमें कोई और मटेरियल भी बन लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं, जैसे स्टोन वगैरह, कुंदन वगैरह, या फिर जो जो भी हमारे पास घर में आपके पास कोई भी मटेरियल पड़ा हो उससे भी आप इसे सजा सकते हैं। और एक पर्स आपको और बनाकर दिखाएंगे जो कि कुंदन मोती और सिप्पियों से ही बनाएंगे हम, क्योंकि वो painting बिना painting के होगा, जैसे हमने पीछे वाली जुत्ती वाली वीडियो बनाई थी उस तरह से। और इस तरह से आपने जो ये पार्ट है फूल पत्तियों के वो कंप्लीट कर लेने हैं और बीच वाले पार्ट भी इसके कंप्लीट करके उसके बाद हमने इसमें स्टोन वगैरह लगा देने हैं और जो छोटे फूल हैं उनमें भी हम छोटे छोटे जो सितारे होते हैं या सिपियाँ होती हैं वो लगा देनी है। जो भी हमारे पास मटेरियल पड़ा हो वो आप लगा सकते हैं या फिर आप नया मटेरियल बाज़ार से ख़रीद के भी इसमें लगा सकते हैं। और इस तरह से हमारा जो फूल है वो कंप्लीट हो जाएगा ये पीच कलर डालने के बाद। और जो डिज़ाइन है वो बहुत अच्छा लगेगा painting के बाद। इसी तरह से सारी जो कंप्लीट कर दी है हमने। और जो कलियाँ हैं छोटी वो भी आपने एक पीच कलर की बना देनी है और एक जो हमने लाइट कलर आपको दिखाई दे रहा है फूल का वो। और इस तरह से हमारी जो डिज़ाइन था सारा वो कंप्लीट हो गया। बाहर वाली साइड आपने ट्रिपल ज़ीरो या डबल ज़ीरो ब्रश से आउटलाइन कर देनी है। और ये आउटलाइन आपने जो बाहर वाला कलर है उसी से करनी है, जो कि।